डूंगरपूर में पेट्रोल पंप ब्लास्ट के मामले की जांच के लिए जैपूर और मुंबई से टीम ही पहुंची है साथ में एक्सप्लॉव लिव मामले में साइंटिस्टों ने भी डूंगरपूर पहुंच करके साख्षय कत्रित किये वहीं प्रवधैपूर से हिंदोस पेट्रोलियम के दिकारी शहर में देर जमाय बैठे हैं इधर ब्लास्ट के घायल हुए पेडितों सहीत मैनेजर और पंप कर्मियों का बयान गया वहीं पर जिला प्रश्टासन की और से नियुक्त जांच अजिकारी प्रभादिलाज जाट भी तप्तिश कर रही हैं कि जांच में तो कुछ भी एक्जेक्ट कारण तो नहीं बता सकते तो थोड़ा सा इसका पूरा अच्छी तरीके से मौयना करना पड़ेगा उसके बाद की क्या कारण रहे हैं जिसकी वज़े से इतना बड़ा हाथसा हुआ अच्छी बात सिर्फ यह है कि इसमें किसी की जानमाल की आनी नहीं हुई तो कोशिश करें कि जो भी कारण इनकी वज़े से हुआ इंसिडेंट वो आइडेंटिफाई हो और आगे वो स्टेप्स लिए जहें जिससे की इस टाइप की कोई देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें एवन टीवी न्यूज साथी बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पासकें ताजा खबरों की नोटिफिकेशन